तो चलिए दोस्तों, हम आ चुके हैं अपने MBTECH channel पे और MBTECH channel के बैनर पे आपको मिलेगा MBFF tournament. तो दोस्तों जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के साथ ही आप देख सकते हैं कि मेरा MBFF जो कि एक फ्री फायर टूर्नामेंट का चैनल है वो ओपन हो चुका है। तो दोस्तों आप भी चाहते हो कि आप अपने एक चैनल के अंदर अपने दूसरे चैनल को किस प्रकार से link कर सकते हैं, तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, इसकी बिल्कुल ना करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम अपने मोबाइल के अंदर गूगल क्रोम को ओपन करेंगे। गूगल क्रोम को ओपन किया मैंने। ओपन करने के बाद थ्री डॉट पे जाएंगे। थ्री डॉट पर ओके करने के बाद डेस्कटॉप साइट पर ओके करेंगे और डेस्कटॉप साइट पर ओके करने के बाद जैसे कि आप ऊपर देख सकते हैं साइड बार में आप डालोगे YouTube dot com, YouTube dot com तो नीचे आ चुका है। मैं इसे ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद दोस्तों जैसे कि हमारा एक चैनल है, जैसे कि मेरा MBTECH channel है और MBTECH channel पर मैं MBFF channel को link करना चाहता हूँ। हमारे MBTECH channel के बैनर के ऊपर MBFF का एक आइकॉन आएगा, वहाँ से ही हम अपने चैनल को ओपन कर सकते हैं। तो उसको किस प्रकार से ऐड करेंगे, तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि आप MBTECH पे जाओगे और MBTECH के बाद your channel, your channel पर ओके करोगे। Your channel पर ओके करने के बाद कस्टमाइज चैनल पर ओके करेंगे। कस्टमाइज चैनल को ओके करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। इस प्रकार का इंटरफेस आने के बाद जस्ट MB के नीचे आएंगे, डैशबोर्ड के जस्ट नीचे आएंगे और थोड़ा सा और नीचे चलेंगे तो मोनोटाइज के जस्ट नीचे आपको मिल जाएगा कस्टमाइज। तो यहाँ से आप इसे ओके करेंगे। तो दोस्तों जैसे कि मैंने ओके कर लिया है, उसके बाद आप जाओगे बेसिक इन्फॉर्मेशन के अंदर, चैनल कस्टमाइजेशन के अंदर बेसिक इन्फॉर्मेशन को ओके करेंगे। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन को हम ओके कर देते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो मैंने बेसिक इन्फॉर्मेशन को ओके कर दिया है। अब जस्ट हम नीचे जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा लिंक, यानी कि हम दोस्तों यहाँ से आप अपने दूसरे चैनल को किस प्रकार से link कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं लिंक टाइटल यानी कि MBFF tournament और अपने URL को यहाँ पर पेस्ट किया है। तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने दूसरे चैनल को किस प्रकार से link कर सकते हो। तो मैं एक चैनल और है मेरा, उसको यहाँ पर link करके आपको मैं बताऊंगा। तो उसके लिए आप क्या करोगे, ऐड लिंक पर ओके करने के बाद दूसरे चैनल को ऐड करने के लिए एक ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आप apne channel के यानी कि लिंक द टाइटल, अपने जो चैनल को link करना चाहते हैं उस चैनल को यहाँ पे आप टाइटल दोगे और यहाँ पे आप apne channel की लिंक को कॉपी कर दोगे। तो दोस्तों जैसे कि मैं चैनल की लिंक को कॉपी किस प्रकार से करते हैं, यानी कि आप apne channel के यूआरएल यानी लिंक को किस प्रकार से कॉपी करते हैं, इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो बना चुका हूं। उस वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी आप देख सकते हो। तो चलिए दोस्तों एग्जाम्पल में मैं यहाँ पर टाइटल में डाल देता हूँ एम बी, टाइटल में डाल दिया एम बी, और यूआरएल में मैंने एक चैनल की लिंक को पहले ही कॉपी किया हुआ है, उसको मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। तो उसके लिए आप क्या करोगे, दो सेकंड के लिए यहाँ पर अपने होल्ड करोगे, होल्ड किया और मैंने पेस्ट कर दिया। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे अपने दूसरे चैनल की लिंक को भी यहाँ पे ऐड कर दिया है। उसके बाद जस्ट नीचे जाएंगे, लिंक ऑन बैनर, यानी कि यहाँ पे बैनर के ऊपर मैंने दो चैनल को लिंक कर दिया है। यहाँ से आप इसे देख सकते हो। यहाँ से आप दो चैनल, तीन चैनल या चार चैनल या फिर पांच चैनल तक की लिंक को आप ऐड कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे दो पर सेलेक्ट किया और दो चैनल की लिंक को मैंने ऐड कर दिया है। अब यहाँ से इसे मैं पब्लिश कर दूंगा और पब्लिश करने के बाद गो टू चैनल पर जाऊंगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो मेरे दूसरे चैनल की लिंक मेरे बैनर पर ऐड हो चुकी है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप apne channel के लिंक को भी ऐड कर सकते हो। अब मैं इस चैनल की लिंक को डिलीट कर देता हूं क्योंकि मेरा ऑलरेडी चैनल यहां पे ऐड है और मैं इस चैनल के लिंक को डिलीट कर देता हूं। तो दोस्तों आप अपने एक चैनल के साथ अपने दूसरे चैनल को इस प्रकार से ऐड कर सकते हैं। अगर आप उस चैनल को डिलीट करना चाहो तो आप उसे डिलीट भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करें, जिससे नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन दोस्तों आपके पास सबसे पहले प्राप्त हो।